हेलो बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पर डिस्कस करेंगे, जो अभी एग्जाम सामने है, इस पर ये वीडियो बहुत ही काम आने वाला है। क्योंकि दोस्तों अधिकतर बच्चों को एक चीज में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है और वो है आपका electron bindu sanrachna. यहाँ पे प्रॉब्लम होता है। तो आज इस वीडियो में दोस्तों कंप्लीटली ये जो डर है ना, डर सता रहा है ना, इस डर को दूर करेंगे, चाहे जो भी हो। बस इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, तब देखिए कैसे दूरी दूर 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 चला जाएगा। तो भाई सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, इस वीडियो को पूरा देखेंगे और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो पूरा कंप्लीटली इस चीज को सब्सक्राइब कर लेंगे और दोस्तों को शेयर भी कर देंगे। क्या है ना दोस्तों, क्योंकि एग्जाम में यहां से तो क्वेश्चन आता ही है, तो आप जिस दिन एग्जाम देने जाओगे ना, ये डर आपके अंदर नहीं होगा कि ये क्वेश्चन हमसे नहीं होता है। और जिंदगी में कभी भी दोस्तों इस चीज से तो मतलब डर ही खत्म हो जाएगा, कभी भी आपके अंदर डर नहीं रहेगा। तो चलिए अभी करते हैं स्टार्ट। क्या कर रहे हैं स्टार्ट दोस्तों, electron bindu sanrachna, electron bindu sanrachna, ठीक है। इस चीज को हम लोग बोलते हैं lewis dot structure, ठीक है, या फिर Electron Dot Structure, जो भी बोलो। चलिए तो भैया इस चीज को कंप्लीटली सीखने के लिए, कंप्लीटली सीखने के लिए आपको क्या चाहिए, तो इसमें एक चीज कॉमन होता है दोस्तों, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। यानी आपको इलेक्ट्रॉनिक इलेक्ट्रॉनिक विन्यास जानना जरूरी है। अगर आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास नहीं जानते मेरे भाई तो आप electron bindu sanrachna नहीं कर पाएंगे। तो बोले सर तब क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास सीखना पड़ेगा। नहीं दोस्तों, अभी तुरंत एक सेकंड में चुटकी में हम लोग इलेक्ट्रॉनिक बिंदु electron bindu sanrachna सीख लेते हैं। उसके बाद हम लोग इसी वीडियो में करते हैं, सॉरी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हम लोग इसमें तुरंत कंप्लीट करते हैं दो सेकंड में, और फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं दोस्तों electron bindu sanrachna इसी वीडियो में। इसलिए अंत तक देखिए और कंप्लीटली इसको खत्म करिए। इसने बहुत सताया है, इस चीज को आज के बाद सताने नहीं देंगे, बल्कि हम लोग सताएंगे कि आओ तुमको बनाते हैं। तो इस चीज को दिमाग में रख के चलिए अंत तक करते हैं। तो पहले हम लोग क्या करने हैं, करना है भैया, पहले electron bindu sanrachna करना है।
इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास मतलब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इंग्लिश में, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। हाँ सर ठीक है। तो भैया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए हम लोगों को क्या ध्यान में रखना पड़ता है? तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करने के लिए हम लोगों को क्या ध्यान में रखना पड़ता है? एक के सेल को ध्यान में रखना पड़ता है, दूसरा एल सेल को ध्यान में रखना पड़ता है, तीसरा काम करें यही करते हैं जी, एम सेल का ध्यान रखना पड़ता है, फिर जाके आपका एन सेल। ये चार चीज को आपने ध्यान रख लिया। ऐसे तो बहुत सारे सेल होते हैं, बहुत सारे ऑर्बिटल्स होते हैं, पर हम लोगों को चार ही सेल याद रखना है दोस्तों, एक K shell, L shell, M shell और एन सेल। तो के सेल में एक चीज ध्यान रखो कि के सेल में दो इलेक्ट्रॉन होता है। कितना इलेक्ट्रॉन? दो इलेक्ट्रॉन होता है, ठीक है। अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन होता है दोस्तों, कम से कम जीरो भी हो सकता। वैसे ही एल सेल में आठ इलेक्ट्रॉन, अधिकतम आठ होता है। कितना इलेक्ट्रॉन? अधिकतम आठ इलेक्ट्रॉन होता है दोस्तों, और मिनिमम जीरो भी हो सकता है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ तक हो सकता है। उसके बाद मेरे भाई एम सेल में 18 इलेक्ट्रॉन होता है, यानी अगर कहा जाए तो एम सेल में हम लोग एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह ऐसे नहीं रख सकते, या तो हमको 18 ही रखना होगा। या क्या करना होगा? 18 ही रखना होगा। और मेरे भाई अगर आप देखें एन सेल में तो कितना? बत्तीस, कितना? बत्तीस इलेक्ट्रॉन होता है। तो भैया इलेक्ट्रॉनों की संख्या मतलब परमाणु संख्या, इलेक्ट्रॉनों की संख्या मतलब परमाणु संख्या। तो किसी भी एलिमेंट्स का या किसी भी तत्व की परमाणु, किसी भी तत्व की इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? तो परमाणु संख्या की आवश्यकता होती है। किसकी? परमाणु संख्या की। यह द्रव्यमान संख्या से हम लोगों को कोई मतलब नहीं है, यहां सिर्फ परमाणु संख्या से मतलब है। और यदि अभी तक दोस्तों आप लोगों को परमाणु संख्या याद नहीं हुआ है या फिर पूरे पीरियोडिक टेबल के एलिमेंट्स आपने याद नहीं किया हुआ है, तो आपको इस वीडियो के इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन दोनों का लिंक मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। उसको बस ट्रिक से हम लोगों ने याद करने सीखा है, तो वहां से जरूर देख लीजिएगा। तो चलिए अब हम लोग पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग करते हैं electron bindu sanrachna. क्योंकि दोस्तों electron bindu sanrachna करने के लिए हम लोगों को चाहिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। तो आइए शुरुआत से करते हैं। जैसे आप ले लीजिए हाइड्रोजन, हाइड्रोजन की परमाणु संख्या एक, तो आप देखिए हमने क्या बोला, इस सेल में पहले इस सेल को कंप्लीट कर रहा है, तो हमने बोला इस सेल में जीरो से स्टार्टिंग होगा और अधिकतम दो रहेगा, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये हो गया। उसके बाद आप देखिए नियॉन, नियॉन का होता है, सॉरी नियॉन बोलते हैं हीलियम, हीलियम का दो मेरे भाई, यानी दो, देखिए ये कंप्लीट हो गया, क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब यहां से हम लोगों को चलना है इसमें, कहां पे, इसमें चलना है। तो अब हम लोग इसमें चलते हैं, तो हमने क्या बोला, इसमें भी मिनिमम जीरो भी हो सकता है और मैक्सिमम की बात करें तो आठ इलेक्ट्रॉन हो सकता है, किसमें, एल सेल में। तो आप चलिए लिथियम का देख लीजिए, लिथियम का होता है तीन, यानी दो और एक, यानी के सेल में दो इलेक्ट्रॉन है और एल सेल में एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। आ जाओ, उसके बाद हम लोग चलते हैं बेरिलियम में। बेरिलियम का होता है चार, दो और दो, जोड़ के देखिए ना, चार दो और दो चार। वैसे ही बोरॉन का अगर चले तो पांच होता है, तो पहले सेल में हमको दो इलेक्ट्रॉन तो रख लेना होगा, अब जो बचा वो लिख दो, देख लीजिए दो तीन पांच। वैसे ही भैया कार्बन को देखो, यहाँ पे दो, पहले तो दो रख लिए, अब जो बचा उसको रख दो। फिर जाके आप नाइट्रोजन चलिए सेवन, पहला सेल में दो है उसको रख लीजिए, जब तक ये कंप्लीट नहीं होता हम लोग तीसरे सेल में नहीं जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ दो कितना बचा, पांच। वैसे ही भाई ऑक्सीजन का आप देख लीजिए दो और छ आठ। वैसे ही अगर आप फ्लोरीन का देखोगे मेरे भाई तो दो और सात कितना हो गया, नौ। अब नियॉन का देख लो जी, नियॉन का होता है दस, यानी दो और आठ, ये भी हो गया कंप्लीट। अब हम लोग चलते हैं सोडियम से, सोडियम का ग्यारह। अब चलो एम सेल में पहले दो इलेक्ट्रॉन भर लेते हैं, एल सेल में सॉरी के सेल में दो इलेक्ट्रॉन, एल सेल में आठ इलेक्ट्रॉन भर लिया, आठ दो दस, कितना बचा एक, ठीक है, जो बचा उसको लिख डालो। फिर जाके अगर अपन लेते हैं मैग्नीशियम, मैग्नीशियम का कितना होता है भैया बारह, दो आठ आठ दो। फिर जाके अगर एल्युमिनियम का देखूं, एल्युमिनियम का होता है थर्टीन, दो आठ और तीन कितना हो गया तेरह, देख लीजिए जोड़ के, ठीक है। अगर उसके बाद आप चलते हैं कैल्शियम में, उतना सामने में बीस है इसका, ठीक है, कैल्शियम का कितना होता है बीस। अब हम लोग इसको भरे तो दो आठ कितना हो गया, आठ दो दस, बचा कितना दस, और हमको एम सेल के लिए अठारह इलेक्ट्रॉन चाहिए, हम दस तो नहीं लिख सकते, क्यों, क्योंकि इसको हम एग्जैक्ट यही लिखेंगे तो ये दस जो है ना फिर से आठ और दो में तोड़ दीजिए, हो गया दस। वैसे ही अगर आप जिंक का लेंगे तो थर्टी होता है, थर्टी मतलब देखिए दो आठ, पहले हम के और एल को कंप्लीट कर लिया, दो आठ दस, बचा कितना अभी इसमें बीस बचा है, तो अठारह मिल जाएगा अभी, और कितना बचा दो, हो गया ना। वैसे ही आप ब्रोमीन का देख लो दोस्तों, कितना होता है पैंतीस, दो आठ कंप्लीट, फिर एगो ये भी अठारह, थर्ड भी कंप्लीट, दो आठ अठारह कितना अट्ठाईस हो गया, अभी अट्ठाईस हो गया, और कितना बचा सेवन, कितना सेवन। और आप जो ये लास्ट वाला इलेक्ट्रॉन देख रहे हैं ना भाई, ये लास्ट वाला जो इलेक्ट्रॉन आप लोग देख रहे हैं, इसका क्या नाम, इसका नाम है संयोजी इलेक्ट्रॉन। क्या? संयोजी इलेक्ट्रॉन। और इसी से संयोजी इलेक्ट्रॉन से ही हम लोग क्या निकालते हैं, संयोजकता। क्या निकालते हैं भैया? संयोजकता। ठीक है, तो चलिए एक सेकेंड, दो सेकंड, तीन सेकंड में इसका स्क्रीन शॉट लीजिए। उसके बाद दोस्तों हम लोग करते हैं electron bindu sanrachna. चलिए फटाक से ले लीजिए। तो चलो अब शुरू कर लेते हैं हम लोग electron bindu sanrachna को। तो हम लोग क्या करते हैं, एकदम जीरो से स्टार्टिंग करते हैं और इसको एकदम हाई लेवल तक लेके चलते हैं। तो चलो जीरो से शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं भैया electron bindu sanrachna. Electron bindu sanrachna में हम लोग किसका उपयोग करते हैं, आप चाहो तो देखो सबसे पहले संयोजी इलेक्ट्रॉन का उपयोग करते हैं। किसका? संयोजी इलेक्ट्रॉन का। ठीक है, electron bindu sanrachna लिखने के लिए किस इलेक्ट्रॉन को हम लोग लिखते हैं दोस्तों, तो संयोजी इलेक्ट्रॉन को। और संयोजी इलेक्ट्रॉन हमने अभी बताया। ठीक है, तो हम दो तरह से अभी आप लोगों को बताएंगे, बिंदास रहिए। पहले हम लोग एक एक एलिमेंट्स का निकालना सीखते हैं। पहले हाइड्रोजन का ले लेते एक, इसका सबसे पहले क्या करना है, इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, तो एक का एक हो गया। और याद रखना दोस्तों, जब इलेक्ट्रॉनिक बिंदु संरचना करोगे तो इसको क्रॉस से हम लोग सूचित कर सकते हैं या फिर डॉट से, आपको जिससे अच्छा लगे उससे करिए। हमको तो क्रॉस लगता है तो अपन क्रॉस से ही करेंगे। तो हाइड्रोजन के मुंडी में आप क्या करिए, हाइड्रोजन का जब दिखाओगे तो हाइड्रोजन के मुंडी में, चलिए इसका खत्म हो गया, इसको रख देते हैं भैया। हाइड्रोजन के मुंडी में एक इलेक्ट्रॉन दे दीजिए ऐसे, या फिर आप इसको ऐसे भी देख सकते हैं भैया, यहां खींचिए एगो डॉट ऐसे दिखा दीजिए, ये हाइड्रोजन का हो गया। क्या? हाइड्रोजन का। तो ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है भाई, ये छोटे क्लास के लिए, पर जब आप हायर क्लास में जाओ जाते हो तो आपको इस तरह का संरचना देखने को मिलता है, तो ऐसे ही बनाना है। वैसे ही आप देख लीजिए नियो, नियॉन का होता है दस, नियॉन उतना आगे नहीं जाएंगे। चलिए लिथियम का हुआ तीन और हीलियम का होता है दो, तो ये हो गया दो और एक। अगर आप इसका electron bindu sanrachna देखोगे तो देखिए संयोजी इलेक्ट्रॉन को लिखना है दोस्तों, लिथियम हो गया, यहां क्रॉस दे दीजिए, हो गया लिथियम का electron bindu sanrachna. वैसे ही भैया आप बेरिलियम का देखो तो इसका तो चार होता है परमाणु संख्या, तो परमाणु संख्या भी याद आपको होना चाहिए।
दो और दो, तो ये है संयोजी इलेक्ट्रॉन। तो इसको पहले आप बेरिलियम लिख लीजिए और दो इलेक्ट्रॉन को दिखा दीजिए, ये बेरिलियम का हो गया है, ठीक है। वैसे ही अगर आप देखो बोरॉन का, बोरॉन का कितना होता है पांच, यानी अगर देखें तो दो और तीन, यहां पे आप बोरॉन लिखिए और एक साथ में दो इलेक्ट्रॉन को लिखिए, उसके बाद एक अकेले बंदा को लिख दीजिए, ये बोरॉन का हो गया। वैसे ही भाई कार्बन का आप जब देखोगे तो सिक्स होता है ना परमाणु संख्या, यानी दो और चार, तो आप इसका electron bindu sanrachna कर लिए तो सी, यहां दो गो, यहां दो गो और दो दो चार, ठीक है। अगर इस तरह से भी देखना चाहोगे तो इसको आप देख सकते हैं, एक दो तीन चार, ऐसे भी देख सकते हैं। तो ये हो गया कार्बन का electron bindu sanrachna. आइए एकदम आराम से पूरा कंप्लीटली करेंगे जीरो से। अभी देखो ना, फिर कंपाउंड लेंगे, यौगिक लेंगे, यौगिक का भी निकालेंगे। उसके बाद हम लोग देखते हैं H2 का। चलिए इस तरह तो सीख लिया, अब दो दो को करके देखते हैं H2 का। तो H2 का यदि हम करेंगे दोस्तों तो पहले आप हाइड्रोजन का क्या करने वाले हैं, हाइड्रोजन का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करने वाले हैं। एक आएगा तो एक हाइड्रोजन के पास कितना इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन है। और याद रखना दोस्तों, हाइड्रोजन, हाइड्रोजन, लिथियम, बेरिलियम, ठीक है, ये तीन को जो है ये आपका ड्यूप्लेट कंप्लीट करता है। क्या कंप्लीट करता है, ड्यूप्लेट, ड्यूपलेट, जिसको हम लोग द्वितीयक बोलते हैं, द्वितीयक, यानी इसके लास्ट ऑर्बिट में दो ही इलेक्ट्रॉन रख सकते हैं, यानी ये के सेल को कंप्लीट करता है। किसको, के सेल को, उससे ज्यादा ये कुछ नहीं करता, ठीक है, इतना तो ध्यान में रहेगा। अब हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, तो चलो एक हाइड्रोजन हम लिख लेते हैं, यहां लिखते हैं हाइड्रोजन, इसके पास एक इलेक्ट्रॉन है और दूसरे हाइड्रोजन के पास भी क्या है, एक इलेक्ट्रॉन है। तो ये क्या करेगा, अपना ड्यूप्लेट इससे ले लेगा और करेगा कंप्लीट। बोल, ये कह रहा है इसको, ए भाई देखो ना यार, राजा बन जाएंगे, एक काम करो ना, तुम अपना इलेक्ट्रॉन दे दो और हम अपना इलेक्ट्रॉन कुछ देर बाद दे देंगे। तो वैसे क्या होगा, या फिर दोनों एक साथ मिला के रखो, दोनों एकदम अस्थाई रहेंगे यार, ऐसे अस्थाई नहीं रह पाएंगे। तो इसने भी क्या किया, ठीक है तुम्हारा बात माने, ये हो गया इसका electron bindu sanrachna, ठीक है दोस्तों। उसके बाद अगर आप देखो, देखते हैं ऑक्सीजन का, किसका, O2 का। आप O2 का देखोगे तो पहले O का निकाल लीजिए, ऑक्सीजन का क्या निकाल लेंगे सर, ऑक्सीजन का आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकाल लीजिए छह। और एक चीज आप यहां नोट कर लीजिए, किसी भी, किसी भी तत्व को अपना अष्टक पूरा करने के लिए, पूरा करने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन, कितना, आठ इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। कितना भाई, आठ इलेक्ट्रॉन की आवश्यकता होती है। तो इसके पास तो लास्ट में संयोजी इलेक्ट्रॉन छह है, लास्ट वाला ही देखना, ये नहीं, हमने क्या बोला, संयोजी इलेक्ट्रॉन चाहिए होता है, तो छह है, तो इसको ऑक्टेट पूरा करने के लिए यानी अपना अष्टक पूरा करने के लिए आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। कितना चाहिए, आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। अब वो दो गो इलेक्ट्रॉन किससे लेगा, तो यहां देखिए दो गो ऑक्सीजन है, तो दूसरे ऑक्सीजन को भी तो दो इलेक्ट्रॉन चाहिए ना, तो वो भी क्या करेगा, बोलेगा ए भाई तू हमसे दो गो ले ले, हम तुमसे दो गो ले लेते हैं, और ऐसे करके शेयरिंग कर लेते हैं, साझेदारी कर लेते हैं, जिससे दोनों का काम हो जाएगा ना। तो ये क्या किया, एक ऑक्सीजन के पास क्या गो इलेक्ट्रॉन, छह गो इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार, और दो को क्या करेगा, शेयरिंग करेगा, तो इसको यहां लिखें, ठीक है। दूसरा ऑक्सीजन भी वही कहानी, यहां शेयर करने के लिए ऐसे रखा और चार गो ऐसे रख लिया। अब देख भाई, ये अगर इससे दो इलेक्ट्रॉन लिया तो गिन के देखो आठ गो हुआ, चार और चार आठ। वैसे ही ये भी करेगा कि हम भी तो शेयरिंग करेंगे भाई, तो ये हो गया, देखो आठ इसका भी कंप्लीट हो गया। तो इस तरह से क्या हो गया, इसका electron bindu sanrachna कंप्लीट हुआ। वैसे ही अगर आप देखोगे नाइट्रोजन का, किसका, नाइट्रोजन का भाई, ठीक है, तो आप नाइट्रोजन का देखोगे तो सबसे पहले नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर लेते हैं, यानी सेवन होता है, यानी दो और पांच। तो इसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए होगा भाई, इसको अपना अष्टक पूरा करने के लिए तीन इलेक्ट्रॉन और चाहिए। क्यों? क्योंकि संयोजी इलेक्ट्रॉन पांच है, तो और तीन चाहिए ही आठ गो करने के लिए। तो आइए ये आठ को कंप्लीट कैसे करेगा, तो कैसे करेगा, इस नाइट्रोजन के पास मान लो कितना पांच इलेक्ट्रॉन है, तीन गो लेगा, मतलब तीन गो के साथ शेयरिंग करेगा, ठीक है, ये भी तीन गो के साथ शेयरिंग करेगा। और देख लो दोनों के पास कितना कितना करके है, पांच पांच इलेक्ट्रॉन करके है। तो आप यहां से इसको घेरा कर दीजिए, आठ गो कंप्लीट हुआ, जोड़िए छह और दो आठ, वैसे ये भी करेगा छह और दो आठ, ठीक है। वैसे ही आप सी एल टू का देख लीजिए, किसका, सी एल टू का देखेंगे यदि, ठीक है भाई, तो सी एल का आप पहले इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करिए, सत्रह होता है, यानी दो आठ और सात, दो आठ और सात। तो चलो सात इलेक्ट्रॉन इसके पास है लास्ट ऑर्बिट में, या फिर संयोजी इलेक्ट्रॉन कितना है, सात है। तो इसको अष्टक पूरा करने के लिए कितना चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो एक इलेक्ट्रॉन कहां से लेगा, तो यहां दो क्लोरीन है भाई, उस क्लोरीन से ये ले लेगा, इस क्लोरीन से वो ले लेगा, और लेने देने का काम ही करेगा। आप देख लो ना यार, दुनिया में भी ऐसे ही होता है ना, हम पैसा कमाए, दूसरे से पैसा लिए, मेरा पैसा दूसरा लिया, उसका पैसा दूसरा लिया, और ऐसे करके क्या होता है, घूमते रहता है ना पैसा। तो वैसे ही भैया ये भी करता है, यानी क्लोरीन के पास सात इलेक्ट्रॉन है, दो चार और दो छह, एगो शेयर करेगा और एगो ले लेगा, शेयरिंग करेगा तो यहां से कंप्लीट हो जाएगा आठ गो। वैसे ही ये भी दो चार छह, आप मिलाइए आठ कंप्लीट, यहां मिलाइए आठ कंप्लीट। ठीक है भाई, आइए एकदम अब धीरे धीरे और आगे बढ़ रहे हैं। अब हम लोग क्या करते हैं, अब हम लोग थोड़ा बड़े बड़े में चलने की कोशिश करते हैं। जैसे आप ले लीजिए CO2, क्या ले लिए, CO2। तो CO2 यहां पे आप देखिए CO2, पहले C का आप क्या करिए, निकालिए इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, दो और छह, सॉरी दो और चार, इसको क्या गो इलेक्ट्रॉन चाहिए, चार गो चाहिए। अब चार गो के देगा, और यहाँ देखिए ऑक्सीजन दो गो है तो दो दो करके दोनों दे देगा। क्यों दो दो गो करके देगा सर, क्यों दो दो गो देगा? तो आइए इसको भी देख लेते हैं, दो दो गो क्यों देगा। तो दो और छह आठ हो गया, तो इसको क्या गो चाहिए, दो गो चाहिए ना, अष्टक पूरा करने के लिए इसको क्या गो चाहिए, दो गो, और इसको चार गो। तो एक ऑक्सीजन को दो गो चाहिए, तो ये दो गो इसको दिया, या फिर ये इसको दो गो दिया, तो देखिए इसका आठ गो और इसका छह गो हो गया। फिर दूसरा ऑक्सीजन इसको दो गो देगा और वो भी दो गो शेयरिंग करेगा। तो आप देख लीजिए क्या होगा, इस कार्बन के पास यहां दो गो, यहां क्या गो ऑक्सीजन है, दो गो, तो ये भी क्या कर रहा है, बोला कि ले लो भाई दो गो, और तो उसी से हम शेयर करेंगे तो मेरा आठ गो हो जाएगा। छह गो में लिखा गया, चलो इधर दो गो लिख देते हैं। इस ऑक्सीजन के पास भी तो छह इलेक्ट्रॉन है, चलो छह इलेक्ट्रॉन है लिखा गया। अब छह गो हम दिखा देते हैं। अब यहां से आप करके देखो, आठ हुआ, गिनो ऑक्सीजन का, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ गो इलेक्ट्रॉन। अगर ये यहां से यहां तक कर ले तो गिन के देखो चार और चार आठ, तो ये भी तो वही काम करेगा, बोलेगा तुम लोग किया रे हम कैसे नहीं करेंगे, इसका भी हो गया आठ। तो इस तरह से दोस्तों electron bindu sanrachna हम लोग कर सकते हैं। कैसे देखिए, इसको चार इलेक्ट्रॉन चाहिए तो दो गो इस ऑक्सीजन से लेगा, दो गो इस ऑक्सीजन से, देखो दो दो गो लिया तो इसका ऑक्टेट कार्बन का तो कंप्लीट हो गया, लेकिन ऑक्सीजन का भी देखो इसमें भला हो गया। ऑक्सीजन भी बोला हम तुमको दो गो दिए, तुम भी हमको दो गो दो, तो दो गो दिया तो इस ऑक्सीजन का कंप्लीट, ये भी दो गो दिया तो इस ऑक्सीजन का कंप्लीट। तो इस तरह से दोस्तों क्या होता है, electron bindu sanrachna में एक दूसरे का ऑक्टेट पूरा करने के लिए, अष्टक पूरा करने के लिए इलेक्ट्रॉन का साझेदारी करता है, शेयरिंग करता है। ठीक है, तो चलिए अभी और आगे चलेंगे। बड़ा बड़ा, अभी तो ये सब छोटा छोटा है, बड़ा बड़ा अगर एग्जाम में आ गया तो फिर आप क्या करोगे, इसलिए पहले इसको एकदम तुरंत दोस्तों स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए ले लीजिए। तो चलिए भैया स्क्रीनशॉट ले लिया, आइए शुरू करते हैं। तो चलिए पहले हम लोग अब थोड़ा सा आगे चलते हैं। यहाँ ले लिए सी एच फोर, क्या ले लिए सी एच फोर, जिसको हम लोग मीथेन बोलते हैं भाई। क्या बोलते हैं? मेथेन हिंदी में, और इंग्लिश में इसको मीथेन पढ़ते हैं। तो यहाँ नाम अभी लिखने की जरूरत ना है, जहां जरूरत पड़ेगा अपने हम लिखेंगे। तो यहाँ पे क्या है, कार्बन, ये कार्बन है और हाइड्रोजन है। तो पहले आप इस सब का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, कुछ नहीं, एकदम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर लीजिए, ये हो गया। फिर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन का एक हो गया। अब यहां थोड़ा ध्यान दीजिए, इस कार्बन को अपना ऑक्टेट पूरा करने के लिए क्या गो इलेक्ट्रॉन चाहिए, चार गो। तो चार गो अगर मिल जाएगा तो इसका हो जाएगा आठ गो। अब ये चार गो किससे लेगा, तो यहां देखिए चार गो हाइड्रोजन है और एक हाइड्रोजन के पास एक इलेक्ट्रॉन है, तो चारों से एक एक करके ले लेगा तो आठ गो हो जाएगा ना, होगा ना भाई। आराम से देखिए वही करना है। यहां कार्बन लिखे, चार गो हमने क्या किया, चारों दिशा में लिख दिया, और सभी के पास हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन करके देगा, सबको दे रहा है, हाइड्रोजन दे दिया। तो इसका आप देखिए ऑक्टेट तो कंप्लीट हो गया। लेकिन भैया एक चीज ध्यान रखना, हम पहले क्या बताएं कि हाइड्रोजन जो होता है हमेशा ड्यूप्लेट यानी द्वितीयक पूरा करता है। तो हाइड्रोजन भी तो चाहेगा कि हम तुमको दिए तो तुम भी हमको दो, अपना ये ड्यूप्लेट कंप्लीट करेगा। ये बोलेगा तुम हमको भी दो, ये बोलेगा तुम हमको भी दो, ये बोलेगा तुम हमको भी दो। इस तरह से आपका ये हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे भाई, अब हम लोग इथेन लेते हैं सी टू एच सिक्स। तो यहां पे फिर से हम क्या करने वाले हैं, सी का वही काम करने वाले हैं, दो और चार। हाइड्रोजन का क्या करेंगे भैया, हाइड्रोजन का करेंगे एक, यानी एक। अब यहां पे देखिए कार्बन क्या गो है, दो गो है। आप पहले दो गो कार्बन ले लो, एगो।
दो गो, ठीक है। अब दो गो कार्बन है तो एक काम करते हैं, इसके पास यहां छह हाइड्रोजन, तो दोनों कार्बन के पास क्या क्या गो आएगा, तीन तीन गो आएगा, तो एक एक इलेक्ट्रॉन बच जा रहा ना, तो एक एक इलेक्ट्रॉन जो बच रहा है वो कौन ले, कार्बन और कार्बन कर लेगा। अब तीन तीन इलेक्ट्रॉन कौन दे, किसके साथ शेयरिंग करेगा, हाइड्रोजन के साथ। एक एक कर लेगा किसके साथ भाई, एक एक कर लेगा कार्बन टू कार्बन, और तीन गो करके किसके साथ, हाइड्रोजन करके, क्योंकि यहाँ छह गो है तो दूसरे भागा दे रहे हैं तो तीन आ रहा है, क्योंकि एक कार्बन के पास क्या गो मिल रहा है हाइड्रोजन, तीन गो, तो तीन तीन हाइड्रोजन ये लोग ले लेगा। आप मिलाइए, ऑक्टेट कंप्लीट करिए। देखिए यहाँ पे पहले इसका कंप्लीट कर दे रहे हैं, आप गिन के देखिए दो चार छह आठ, तो ये भी हो गया, अपना डुप्लेट कंप्लीट करेगा, क्यों किसी के इंतजार में रहेगा। और ये भी क्या करेगा, हाइड्रोजन लेगा, हाइड्रोजन के साथ इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग करेगा, और ये भी अपना ऑक्टेट कंप्लीट करेगा, गिन के देख लो, और ये अपना क्या करेगा, ड्यूप्लेट कंप्लीट करेगा। ये बन गया आपका किसका, इथेन का, ठीक है भाई। अगर आप देखोगे इथीन क्या, सी टू एच फोर का, सी टू एच फोर, carbon क्या गो है भैया, पहले कार्बन का निकाल लो, दो और चार, हाइड्रोजन का एक। अब यहां ध्यान, एक कार्बन के पास चार, टोटल चार का हाइड्रोजन है, तो एक कार्बन के पास क्या गो आएगा, दो गो, तो दो गो हाइड्रोजन दो दो गो इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा, दो गो तो बाकी रह जा रहा है और छवे गो इलेक्ट्रॉन हो पा रहा है। आप देखिए इससे दो गो लिया और चार गो छह गो, और दो गो कहाँ गया, तो क्या करेगा, दूसरे कार्बन से दो दो गो लेना देना करेगा, ऐसे कि एक कार्बन यहां नहीं हो रहा है, यहां करते हैं, एक कार्बन भाई तुम मेरा दो गो तो हाइड्रोजन को दे देंगे, तो एक काम करो हम लोग दोनों दो दो गो करके ले लेते हैं। अब एक एक करके जो है हाइड्रोजन को दे देंगे। अब एक एक करके क्या किया, हाइड्रोजन को दे दिया। देखिए अब मिलाइए और गिनिए, अभी गिनते हैं इसका। अगर हम जाऊं आठ हुआ, गिनिए, वैसे इस कार्बन का भी क्या होगा, आठ हुआ हुआ। अब ये सब ड्यूप्लेट कंप्लीट, यानी भाई ले दे करके अगर आप कहें, ले दे करके अगर आप कहें तो क्या है, अष्टक पूरा करना ही क्या है भाई, electron bindu sanrachna है। जैसे अब हम एक और क्वेश्चन लेते हैं, यहां किसको ले लेते हैं भैया, एसिटिलीन का, सी टू एच टू। अब दोनों के पास एक एक हाइड्रोजन आएगा, तो एक एक हाइड्रोजन एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर करेगा। जैसे देखिए ना, अभी आप देखो यहां घबराना नहीं है भाई, घबरा जाओगे तो फिर गड़बड़ा जाएगा।
देखिए छह यानी दो और चार, और हाइड्रोजन का एक यानी एक। अब दो गो कार्बन तो वो हाइड्रोजन ले लेगा ना, तो एक हाइड्रोजन एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया तो पांचे गो हुआ। अब तीन गो और कहाँ है, तो तीन गो क्या करेगा, ये दोनों कार्बन बोलेगा तीन तीन गो हम लोग एक दूसरे से शेयरिंग कर लेते हैं, तो तीन गो बॉन्ड बन जाएगा और ऑक्टेट भी कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे देखो यहाँ बोलेगा तुम तीन गो मेरा वाला ले लो, और ई बोलेगा तुम मेरा वाला तीन गो ले लो। ऐसे में दोनों की दोस्ती बनी रहेगी। और हाइड्रोजन बोलेगा भैया हम कहाँ जाएंगे, तो बोलेगा बेटा तू वहीं रह, तुमको भी नहीं छोड़ेंगे, साथ में लेके चलेंगे। तो हाइड्रोजन भी देगा और ये लो इसका अष्टक कंप्लीट, और ये लो इसका भी अष्टक कंप्लीट, और ये दोनों बचवेन के ड्यूप्लेट कंप्लीट। ठीक है, हाँ, ठीक है। अब आपको बोला कि सर अब इसका बोल कैसे होगा sir, C S H C H O, इसको हम लोग बोलते हैं भाई फॉर्मल्डिहाइड। क्या बोलते हैं, फॉर्मल्डिहाइड। तो जब इस तरह का रहेगा तो इस सब का सबसे पहले आप क्या करिए, रफ में स्ट्रक्चर बनाइए। रफ में यदि आप स्ट्रक्चर बना लोगे तो इसका आप क्या करोगे, आराम से electron bindu sanrachna बना लोगे। तो आप देखिए एक कार्बन के साथ एक जगह डबल बॉन्ड है और हाइड्रोजन हाइड्रोजन क्या है, सिंगल बॉन्ड है। तो इस तरह से आपको आसानी होगा। देख लीजिए कार्बन का हो गया छह, दो और चार, हाइड्रोजन का हो गया एक, एक, और ऑक्सीजन है तो आठ, यानी दो और छह। ऑक्सीजन को दो इलेक्ट्रॉन चाहिए, कार्बन को चार इलेक्ट्रॉन चाहिए। तो इस तरह से आइए यहां पे लेते हैं, क्या वो कार्बन, कार्बन एक, एक एक हाइड्रोजन के साथ बना ले पहले हाइड्रोजन। अब ऑक्सीजन के पास छह इलेक्ट्रॉन है तो दो गो क्या कर रहा है, दो गो डबल बॉन्ड का मतलब दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हो रहा है, तो दो दो गो करके ऑक्सीजन कर रहा है शेयर, और छह गो था वो लिख लिए, छह गो देखिए गिन गया। अब यहां से इसको मिला दीजिए कंप्लीट। ये कार्बन जो है अपना भी करेगा कंप्लीट और ये ऑक्सीजन अपना करेगा कंप्लीट। ये हो गया इसका electron bindu sanrachna. वैसे ही अगर आप देख लो जी, C C H three C O C H three, तो इसका पहले आप क्या करोगे, स्ट्रक्चर बनाओगे। कैसे, तो देखो दोनों तरफ सी एच थ्री है, दोनों तरफ क्या है सी एच थ्री, यानी सी क्या गो है, तीन गो, एक दो तीन, यहां बीच वाले में डबल बॉन्ड है और इधर तीन तीन गो एच है। पहले आपको क्या करना है भैया, पहले आपको संरचना सूत्र बनाना है, तब ही कुछ होगा। बीच वाला में देखिए हाइड्रोजन नहीं है, लेकिन कार्बन टू कार्बन क्या है, सिंगल बॉन्ड है, यानी एक एक इलेक्ट्रॉन करके साझेदारी करेगा। तो यहां पे आप एक काम करो, पहले इसका कर लो, सी का दो और चार, हाइड्रोजन है तो एक और ऑक्सीजन है तो आठ, यानी दो और छह। तो भैया तीन गो सी है, एक दो तीन, बीच वाला में डबल बॉन्ड है, बीच वाला में डबल बॉन्ड, तो यहां पे ऑक्सीजन के साथ पहले क्लियर कर लो। ऑक्सीजन के पास है छह गो, दो गो यहां दिया, चार दो छह होगी। अब क्या कर रहा है, एक एक इसके साथ भी तो बना हुआ देखो सिंगल बॉन्ड करके, तो एक एक यहां दे दिया, इसका भी चार गो गिन लो, दो तीन चार। अब इसके पास चार गो चाहिए ना, चार हो गया कंप्लीट, एक दो तीन चार हो गया। अब जो खाली है उस सबके पास कौन आएगा, हाइड्रोजन आएगा। कौन आएगा, हाइड्रोजन आएगा। और इस तरह से भाई आप आराम से किसी भी एलिमेंट्स का, किसी भी यौगिक का electron bindu sanrachna बना सकते हैं। चलो ये अपना ड्यूप्लेट कंप्लीट, फिर ये भी बेचारा कंप्लीट, ये भी कंप्लीट, अब ये करेगा कंप्लीट। अब ये ऑक्सीजन को भी तो ऑक्टेट कंप्लीट करना है, क्योंकि छह है, दो को कार्बन से ले लेगा आठ हो गया। अब इस कार्बन को भी तो अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना है, और इस सबको तो अपना ड्यूप्लेट कंप्लीट करना है। इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं दोस्तों, किसी भी यौगिक हो या तत्व हो, सभी की संयोजकता को हम सॉरी सभी के electron bindu sanrachna को निकाल सकते हैं। लेकिन electron bindu sanrachna निकालने के लिए आपको क्या-क्या जरूरी चाहिए, परमाणु संख्या, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। अगर ये दो चीज है तो आप आराम से कर सकते हैं। और दोस्तों अगर नहीं है तो आप फिर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उन दोनों वीडियो का लिंक दिया जाएगा, वहां से आप जरूर देख लीजिएगा। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।